मैं हूं मुक्ता दीक्षित astrologer. आज हम बात करेंगे आपका शुक्रवार का मार्केट कैसा रहने वाला है, यानी कि आपके 15 मार्च का। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि चौदह <clears throat> चौदह तारीख के मार्केट के लिए मैंने आप लोगों से कहा था कि हमको मार्केट में पॉजिटिव मार्केट देखने को मिलेगा और उसके बाद कुछ नेगेटिव देखा जा सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, आज के पॉजिटिव मार्केट ने तो बहुत सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए और हमने देखा कि Nifty जो रही आपकी बाईस हज़ार दो सौ चार तक हाई लगा और इसके साथ Bank Nifty भी सैंतालीस हज़ार लगभग दो सौ के आसपास गई। तो इस प्रकार से astrology की गणनाओं के बेस पर एक अनुमान, एक अंदाज निकल आता है कि आखिर क्या स्थितियां बन सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, यह क्षमता और यह शक्ति केवल जो है astrology में ही दी गई है और यह शास्त्र ही है जो है हमें भविष्य बतला सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, बस इसी की खोज में कि आगे क्या हो सकता है मैं आप लोगों के लिए प्रिडिक्शन बनाती हूँ। और अब हम देखेंगे कि हमारा जो है शुक्रवार का जो है मार्केट क्या रह सकता है और ग्रह क्या स्थितियाँ बना रहे हैं। जैसा कि आज हमने देखा कि मार्केट में कुछ डाउन ओपन हुआ था और उसके बाद हमें जो है साढ़े ग्यारह बजे से लेकर के बारह तीस के आसपास अच्छी तेज़ी देखने को मिली। जी हाँ दोस्तों, आज जो टाइम टाइम फ्रेम निकाला गया था उसमें भी यही समय सिलेक्ट किया गया था कि यहाँ पर तेज़ी हमको देखने को मिल सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, वह बात भी बड़ी सही और सटीक साबित हुई। अब हम देखेंगे और आज सूर्य मीन राशि में भी गोचर कर रहे हैं तो इसका भी प्रभाव हमको आगे देखने को मिलेगा। इसके साथ जो है कल का मार्केट क्या रह सकता है और आ, क्या आपकी राशिफल रहेगा, इसके बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगी। जैसा आप जानते ही हैं, हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न, वास्तु के साथ साथ share market के astrology में आप गोल्ड है, सिल्वर है, Nifty है, Nifty बैंक है, क्रूड ऑयल है, इनका दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन जान सकते हैं, रिपोर्टें प्राप्त कर सकते हैं। और जो है आप अपना जन्म पत्रिका यदि दिखलाना चाहते हैं तो वह भी आप दिखला सकते हैं और मार्केट के कैसे आपके योग बने हैं वह भी आप जान सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। इसके साथ साथ डिस्क्लेमर पढ़ना आपके लिए अति अनिवार्य है और यह निर्देश हमेशा ध्यान में रखें कि जो भी हमारी गणनाएँ रहती हैं सारी astrology. जी हाँ दोस्तों, कल के मार्केट में क्या ग्रहों का प्रभाव हमको देखने को मिल सकता है, इसी के आधार पर आप लोगों को जानकारी दूंगी। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आप हमारे कार्यालय से गोल्ड है, सिल्वर है, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन आप प्राप्त कर सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि किस प्रकार से कल का मार्केट रह सकता है। कल का यदि हम पंचांग देखते हैं तो 15 मार्च 2024 शुक्रवार का दिन रहेगा। कृतिका नक्षत्र जो है आपका चार बजकर सात मिनट तक रहेगा। इसके बाद रोहिणी नक्षत्र का प्रभाव रहेगा।
वृषभ राशि कल जो है पूरे दिन रहेगी और कल कुंभ राशि में मंगल का प्रवेश हो जाएगा। तो जी हाँ दोस्तों, इसका भी हमको विशेष प्रभाव देखने को मिल सकता है। अब आगे हम देखेंगे कि मार्केट की क्या गतिविधि बन सकती है। यदि हम चंद्रमा को देखें तो कल चंद्रमा उच्च राशि में है और इसके साथ साथ जो है ग्रहों यानी कि नेपच्यून, बुध और सूर्य की युति मीन राशि पर बनी हुई है। शुक्र और शनि कुंभ राशि में हैं। तो जी हाँ दोस्तों, मंगल भी कल कुंभ राशि में पहुंच जाएंगे। तो जी इसका भी हमें विशेष प्रभाव देखने को मिलेगा। कल यदि हम भेद की बात करेंगे तो कृतिका नक्षत्र में भरणी, विशाखा और श्रवण नक्षत्र का भेद होगा और रोहिणी नक्षत्र में स्वाति, अश्विनी और अभिजीत नक्षत्र का भेद होगा। तो इसके प्रभाव से कल क्या स्थिति आपके मार्केट की बनेगी वह बतलाएंगे। सबसे पहले हम राशिफल देखेंगे कि राशिफल क्या कह रहा है। तो जी हाँ दोस्तों, कल मेष राशि वालों के लिए लाभ का योग है, काम करके आपको लाभ मिलेगा। <clears throat> वृषभ राशि वालों के लिए हानि का योग बन रहा है, काम ना करें तो बेहतर रहेगा। मिथुन राशि वालों के लिए हानि का योग बन रहा है। कर्क राशि वालों के लिए लाभ का योग बन रहा है। इसके साथ जो है आपकी सिंह राशि वालों के लिए लाभ का योग बन रहा है। कन्या राशि वालों के लिए लाभ का योग बन रहा है और जो है आपकी तुला राशि तुला राशि वालों के लिए मिश्रित योग है, लाभ हानि का, प्रॉफिट मिलते ही बाहर हो जाएं। वृश्चिक राशि वालों के लिए लाभ का योग बन रहा है। इसके साथ जो है आपकी धनु राशि धनु राशि वालों के लिए हानि का योग बन रहा है। मकर राशि वालों के लिए लाभ का योग बन रहा है और इसके साथ कुंभ राशि वालों के लिए जो है लाभ का योग बना हुआ है और मीन राशि वालों के लिए लाभ का योग बन रहा है। तो जी हाँ दोस्तों, जिन भी राशि वालों के लिए लाभ के योग बन रहे हैं, ऐसे सभी लोग ऐसे सभी लोग जो हैं कार्य करके लाभ ले सकते हैं। लेकिन यह राशिफल सत्तर से अस्सी परसेंट ही सही जाते हैं। तो बाकी आपको अपना भविष्यफल आपकी जो जन्म पत्रिका है उससे ही सूक्ष्म प्रेडिक्शन करवाना चाहिए। अब हम देखेंगे कि कल के मार्केट में जो है क्या स्थिति बन सकती है। जैसा कि आज हमने मार्केट में अच्छी तेज़ी देखी और कल के प्रेडिक्शन में मैंने आप लोगों से कहा था कि हम मार्केट में अपसाइड पोजीशन जो है पॉजिटिव मार्केट आपको देखने को मिलेगा, तो यह बात भी बिल्कुल सही और सटीक साबित हुई। अब कल यदि हम ग्रह की गणना देखते हैं, क्योंकि कल भी दो नक्षत्रों का परिवर्तन है और ग्रह का भी राशि परिवर्तन है, और तो इन सभी का प्रभाव भी हमें विशेष देखने को मिलता है। तो कल का कुछ यदि ट्रेंड हम समझेंगे astrology के बेस पर <clears throat> तो कल के <clears throat> जो मार्केट में है मिक्स ट्रेंड में कुछ पॉजिटिव संभावना बन सकती है। तो इस प्रकार से यह जानकारी मैंने दी। Nifty में यदि हम कार्य योग देखेंगे तो लगभग आपके पचास साठ पॉइंट से लेकर के एक सौ तीस चालीस पॉइंट के बीच में कार्य योग देखा जा सकता है। Bank Nifty के लिए एक सौ बीस से लेकर के आपके तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट के बीच में कार्य योग बन सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, यह जानकारी मैंने आपको astrology के बेस पर दी है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।